ये मेरी और snow leopard की कहानी है। मैंने अपना wildlife कैरियर भरतपुर से स्टार्ट किया और उसके बाद मैं कान्हा नेशनल पार्क गया, जहाँ मैंने बहुत कुछ सीखा और समझा। मेरे जीवन में एक समय आया जब मैंने टाइगर्स के ऊपर photography की, वो भी कान्हा और बांधवगढ़ नेशनल पार्क में। और उस समय मैं एक व्यक्ति से मिला जिसने मुझे snow leopard के बारे में बताया। जब मैंने snow leopard के बारे में सुना तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक documentary की जाए। और ये मेरे जीवन का सबसे बड़ा फैसला था, क्योंकि snow leopard के ऊपर documentary करना, एक फिल्म करना इतना आसान नहीं था। मैंने संसाधन इकट्ठे किए और चल पड़ा snow leopard की तलाश में। सबसे पहले हम लेह पहुँचे। लेह पहुँचने पे वहाँ का जो टेम्परेचर था वो माइनस दस डिग्री था, क्योंकि मैंने सोचा था कि हम snow leopard पे documentary करेंगे तो वो विंटर्स में करेंगे। विंटर्स में करने का मतलब सीधा सा था कि हम snow leopard को ज़्यादा नज़दीक से और निचले स्थानों पे देखना चाहते थे। snow leopard के लिए हमने दो दिन लेह में बिताए अपने आप को अक्लमटाइज करने के लिए। लेह में लेह में हमने सारे अपने संसाधन इकट्ठे किए, जैसे खाने का सामान, ट्रैकिंग का सामान। जिस स्थान पे हम जा रहे थे वो गांव बहुत छोटा सा था, Uley. Uley मेरे हृदय में सबसे महत्वपूर्ण जगह लिए हुए है, क्योंकि मेरे जीवन की सबसे पहली विंटर वेकेशन वो Uley की ही थी। मैं Uley पहुंचता हूं, रास्ते में बहुत सुंदर सुंदर दृश्य मिलते हैं। बच्चे जो हैं स्केटिंग कर रहे होते हैं आपकी फ्रोज़न इंडस नदी पे। ये एक बहुत ही ऐसा पल था जिसको मैं कभी नहीं भुला पाता हूँ। मेरी यात्रा शुरू होती है Uley में पहुँचने के बाद snow leopard की खोज में। कुछ दिन हमने बिताए ट्रैकिंग कर करके, और ट्रैकिंग भी इतनी परेशानी से भरी थी कि इतने बर्फ़ थी कि चलना भारी हो जाता था। और हम तेरह से पंद्रह हज़ार फीट के बीच में थे और इतना आसान नहीं था वहाँ पे ट्रैकिंग करना, क्योंकि खड़ी चढ़ाई, हवा की कमी के कारण आप थकते बहुत जल्दी थे और ऑक्सीजन नहीं होने की वजह से आपको सांस लेने में भी परेशानी होती थी। एक हफ्ता बीता हमारा, लेकिन snow leopard का कुछ नहीं पता चला, ना पंजे मिले ना कोई मार्किंग मिली। लेकिन अचानक दसवें दिन हमें स्नो लेपर्ड्स की मार्किंग मिलती है। मेरा गाइड नोरबू जो मुझे उसके बारे में बताता है कि ये snow leopard की मार्किंग्स है।
ये ये snow leopard का बाल है ये।
Uh, tracker snow uh, tracker Nobu says of Snow leopard. This must be used for the territory marking. And while territory marking, some of the hairs been stuck on the stone. This has been identified by our tracker Nobo. And this is, these are the hairs. I can see it up. Hopefully it's in the camera. Here it is.
वो मार्किंग देख के मेरे मन में एक खुशी की लहर दौड़ती है कि कुछ नहीं तो चलो कुछ तो मिला। snow leopard ना मिलने पे हम थोड़े से रुआसे तो ज़रूर हुए, लेकिन वहाँ के दृश्य इतने अच्छे थे कि हमें अपने काम को, snow leopard को खोजने के लिए हम जारी रहते थे। एक नया सवेरा होता है, हम आगे बढ़ते हैं और उस दिन हमें snow leopard नहीं, एक हिमालयन फॉक्स मिलती है। हिमालयन फॉक्स अपने आप में बहुत ही सुंदर है, इतनी सुंदर कि आप इसको घंटों देख सकते हैं। जब मैंने हिमालयन फॉक्स देखी तो मेरे मन में सीधा सा एक विचार आया, क्या मैं इसको घर ले जा सकता हूँ? चौदह साल का करियर मेरा wildlife में था और मैंने पहली बार हिमालयन फॉक्स देखी थी। हिमालयन फॉक्स मैंने डॉक्यूमेंट्रीज़ में बहुत देखी, लेकिन पहली बार आमने सामने देखते हुए मैं खुशी के मारे पागल था। हाई एल्टीट्यूड wildlife में क्या-क्या हम देख सकते हैं, इसको देख के मैं खुशी से मैं बता नहीं सकता था कि मैं कितना खुश था। हम आगे बढ़ते हैं, हमें आज के दिन snow leopard के पंजे मिलते हैं। हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन वो पंजे आगे जाके बर्फ़ में कहीं खो जाते हैं। लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी, हम खोजते रहे snow leopard को। एक महीना बीत गया, लेकिन snow leopard हमें मिला नहीं। हमने हर तरीके से snow leopard को खोजने की कोशिश की, पहाड़ी की ऊंचाई पे चढ़ के, पत्थरों की ऊंचाई पे चढ़ के, दूरबीन लगा के घंटों घंटों हमने देखा snow leopard को, लेकिन हम ढूंढ नहीं पाए। एक महीना बीत गया। एक महीना बीतने के बाद भी हमें snow leopard नहीं मिला और मुझे दिल्ली वापस आना पड़ता है। और मैं यहाँ पे और लोगों से मिलता हूँ, सोचता हूँ कि आगे क्या किया जाए, कैसे snow leopard को और ढूंढा जाए। टाइम बीतता है, गर्मियों से सर्दियाँ आती हैं, एक साल बीत जाता है, हम दोबारा snow leopard की खोज में लद्दाख पहुँचते हैं और इस बार फिर से हम Uley में पहुँचते हैं। जब Uley में पहुँचते हैं तो हमें पता चलता है कि यहाँ पे एक लेपर्ड है जिसके दो बच्चे हैं। मुझे उम्मीद बनती है कि क्यों ना हो सकता है इस बार मैं इस बच्चे वाली snow leopard को देखने का मौका मिले। बीस दिन बीतने के बाद भी snow leopard का कोई नामो निशान नहीं दिखा। मैंने अपनी पिछली ट्रिप में जो गलतियाँ की थी उससे बहुत कुछ सीखा था और इस बार आने पे मैंने ये सोचा था कि अब की बार मैं एक महीना नहीं, तीन महीने बिताने का प्रयास करूँगा और snow leopard देख के जाऊँगा। लेकिन snow leopard ढूंढना इतना आसान नहीं है जितना कि हम टीवी पे देखते हैं और सुनते हैं। सर्दियाँ ख़त्म होने को आई, हमें फिर वापस आना पड़ा दिल्ली। snow leopard नहीं मिला। ये साल और निकल गया। मैंने फिर सोचा कि इस साल जब सर्दियाँ आएंगी तो मैं फिर snow leopard देखने जाऊंगा और कोशिश करूंगा कि इस बार देख के लौटूं। सर्दियां आई, एक नया सवेरा शुरू हुआ, एक नई खुशी के साथ मैं दोबारा फ़्लाइट में बैठता हूँ और लद्दाख में लेह में लैंड होता हूँ। वहाँ मुझे फिर मेरा अपना गाइड नोरबू मिलता है और तारगेज़ मिलता है और मैं उनसे मिलके यही कहता हूँ कि इस बार मैं snow leopard का फुटेज लेके ही जाऊँगा। हम लेह में होते हैं और एक फ़ोन कॉल आती है। फ़ोन कॉल आती है लेह से 50 किलोमीटर दूर एक गांव से, जहां कहा जाता है कि snow leopard दिखा है
से सा दे तेरे टू दी म दी योगा खेर सोगले दी योगा खेरे ई ना जो सोगले।
हाँ हाँ।
चंडुल चे लंबा खरा आनोले दी के मैं शायद खाला ले।
कुंचोक बोलते हैं कि लाइव स्टॉक जो yak का बच्चा था इधर छोड़ के था पहाड़ में, तो वहाँ से।
हम्म।
घर के पीछे, और वहाँ पे उस snow leopard ने yak मारा है। तो yak की खबर सुन के कि yak का किल है तो मैं खुश होता हूँ और कहता हूँ कि अगर yak का किल है तो snow leopard एक दो दिन वहाँ रहेगा। हम गाड़ी उठाते हैं और सीधे ड्राइव करते हैं, जबकि हम उसी दिन लेह में लैंड किए थे। मैं और मेरी टीम अक्लेमेटाइज नहीं थी, उसके बाद भी रिस्क लेके हम snow leopard देखने पहुंचते हैं। और वो क्षण था जब पहली बार हमें snow leopard एक माउंटेन पे बैठा मिलता है, एक रॉक पे बैठा हुआ होता है, और इतना सुंदर दृश्य था वो कि snow leopard माउंटेन में ऐसा छुपा हुआ है कि गौर से देखने पे पता चलता है कि वहाँ snow leopard बैठा हुआ है। snow leopard उठता है और चलता है और आगे बढ़ता चला जाता है। हमें ट्राइपॉड लगाने का टाइम भी नहीं मिला, इतनी जल्दी वो वहाँ से उठा और चला। तो मैंने कैमरे को हैंड हेल्ड यूज़ किया और शेकी फुटेज लिया, एक हिलता डुलता फुटेज लिया, और खुशी का मैं पागल था कि आज पहली बार snow leopard देखने मिला। उसके बाद हम वापस ले आते हैं, एक दिन बिताते हैं और Uley जाते हैं, और Uley में भी हमें एक snow leopard देखने मिलता है, वो भी yak किल के साथ। लेकिन ठंड के कारण हमारा जो हाई डेफिनेशन कैमरा था वो काम नहीं करता है, तो हम एक पुराना हाई फाइव कैमरा उठाते हैं, उससे फुटेज शूट करते हैं, और वो मेरे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण और मूल्यवान समय था। मैं दिल्ली वापस आता हूँ और खुश होता हूँ। ये थी मेरी कहानी और snow leopard की कहानी, जिसे शूट करने में मुझे तीन साल लगे।